सभी यात्री गण का साहिल एक्सप्रेस में स्वागत है आप सभी छात्रों का स्वागत करते हैं और सभी विध्यारती फटावर से जुड़ेंगे प्रॉफिट लॉस हमारा जो चल रहा है साथ के साथ आपने सुभै हरीश एक्सप्रेस ट्रेन को नौ बजे पकड़ा था फिर कल हमने जितना सीखा जितना मैंने आपको रिवाइज करवाया क्या आप उससे परिपूर्ण तरीके से संतुष्ट हैं क्या अगर हां तो एक बार आप थमसप कर दें और आप सभी विध्यारती जल्दी से एक बार थमसप कर दें very good morning to all of you बहुत कुछ आज सिखाने वाले है रन निती बहुत सठीक है एक्सप्रेस बैच में टॉपिक वाइज आप लोगों की कंसेप्ट और क्लैरिटी में दे रहा हूं लगातार आप लोगों को 70 दिन का प्लान है 100 दिन भी जाएगा जाएगा उसमें कोई मुझे टेंशन नहीं है आप लोगों को भी नहीं होनी चाहिए हरीश भाईया सुबह 9 बजे आपको इलिए मेहनत करवा रहे हैं solid वाली तो सुबह 9 बजे आप उनके साथ जुड़िए 10 बजे आकास सर आप लोगों को करवा रहे हैं बड़िया चीज और 11 बजे मैं आप लोगों के लिए कसर नहीं छोड़ रहा हूँ हम तीनो as a team as a team बहुत तगड़ी मेहनत करवाने वाले हैं और railway में selection की record तोड़ने वाले हैं selection का record हमेशा percentage basis पर होता है तो आज अगर limited seats हैं तो उनमें भी selection देना हमारा पहला टास्क है तो वही लगातार हम कर रहे हैं और करते रहेंगे आप लोगों की फिर यह demand थी कि सर हमें mixed practice भी दीजिए तो वो भी हमने कसर नहीं छोड़ी वो भी हमने आप लोगों को mixed question की practice exam वाली feeling के साथ में दी जहां पर मेरा catch the math daily तीन बजे चलता है daily practice होती है यह ऐसा session है जिसे दुनिया दुनिया सलाम करती है क्योंकि यह practice है यहां मैं भी test होता हूं और आप भी test होते हैं साथ के साथ में तीन बजे यह होता है छे बजे आपका catch the reasoning होता है घजब का session reasoning के लिए जो regular basis पे आपको लेना है पर यह session आपको regular लेने है उससे आपकी क्या होगी तैयारी को boost मिलता रहे ठीक है चलिए और cts आपका रात को 10 वजे चलता है यह अपने टेलिग्राम चैनल है math by sahil sir और quick tricks by sahil sir official यह दोना टेलिग्राम चैनल है जहां पर आप अपने important PDF और updates पा सकते हैं अब कैई बच्चे सोचते हैं कि sir मैं ALP की तैयारी कर रहा हूं technician निकल जाएगा NTPC के paper भी द लेबस करोगे तो आप अपना time और अपना selection छोड़ के जा रहे हो उस बच्चे के लिए जो बच्चा एक बर अच्छे से पढ़ रहा है तो आप लोगों को अगर quality education से जुड़ना है तो railway record breaking batch जो की बहुत ही nominal affordable cost में है हाँ quick tricks by sahil sir application पर मिल रहा है offer के साथ में चल रहा है हम बिलकुल भी बंद नहीं कर रहे है offer आप लोगों को जुड़ना है तो आप ALP, ANTPC, Group D, Paramedical J सब के लिए आप तैयारी कर सकते हो non-technical part CBT1, CBT2 सब cover हो जाएगा अपनी प्यारी application पर ये batch आपको मिल जाएगा test series जिनको लेनी है वो test series ले सकते हैं अपनी application अलग है quick tricks test series के नाम से अब जिस दिन मन हारने लगे उस दिन अपने आप से पूछना कि शुरू क्यों किया था ये real बात है कई बच्चे शुरुआत करते हैं बहुत तेजी से बहुत ज़्यादा इस चीज़ से कौन ग्रसित है अगर आप लोग मेरी इस बात को relate कर पा रहे हैं तो एक बार आप thumbs up कर दीजिए कि कैई दिन तक आप पढ़ रहे हो 10 दिन पढ़े ना 10 दिन के बाद मन हारने लग जाता है यार हो पाएगा नहीं हो पाएगा एक्च्वल में आप वो चीज़े सोचने लग जाते हो जो आपके कंट्रॉल में ही नहीं है आपके कंट्रॉल में बेटा बस मेहनत करना है मैं वही कहना चारा हूँ कि रेस में दौरने वाले वो बच्चे बनो जो लाश्ट तक दौर सको कल मैंने आपको एक वीडियो बना कर बता भी दिया कि हर बच्चे में आप तो मान के चलो 500 बच्चों को पीछे करना है तो उस 500 बच्चों में वो भी होंगे जिन्होंने शुरू ही नहीं करा अभी तक 500 बच्चों में वह भी होँगे जो यह सोच रहे होँगे कि कब शुरू करूँगा 500 बच्चों में वह बच्चे भी होँगे जो यह सोच रहे होँगे अभी तो बौत दिने लास्ट के एक महीन वाला COURSE जोईन कर लूँगा उसमें selection हो जाएगा तो वो बच्चे कभी selection नहीं ले पाएंगे ये बात आप ध्यान डखना तो आपको उन बच्चों में बनना है जो बच्चे selection लेंगे आप लोगों को अपनी clarity बहुत रखनी है और खुद को motivate करने के लिए आओ ना भाई या नहीं बना पाओगे चेक कर लेते हैं एक बार आपका चलिए शिव ने एक कमीज को 8% के लॉस पर बेचा ये logical बात है कि आप किसी कमीज को 8% के लॉस पर बेच रहे हो 8% के लॉस पर 8% का लॉस मतलब आपने कितने पर बेचा 92% पर बेचा this is your selling price 92% is equal to 184 100% is equal to 100% is equal to 100% is equal to हो गया 200 200 आपका क्या हो गया आपका ये cost price हो गया 200 आपका ये हो गया cost price अब cost price अगर 200 रुपे आपका हो चुका है तो 5% के लाप्राप्त करने के लिए तो 200 रुपे अगर आपका cost price है और आपको 5% का लाप्राप्त करना है तो 105 बटे 100 करूंगा तो 210 रुपे आपका क्या हो जाएगा selling price हो जाएगा ये आप लोगों को पता होना चाहिए बहुत ही सही concept है ऐसे concept में जहां पर percentage दिया हुआ होता है तो पहले सबसे पहले हम एक चीज़ निकालते हैं cost price cost price हम क्यों निकालते हैं क्योंकि हम हमेशा selling price से selling price पर नहीं जा सकते हम cost price इसलिए निकालते हैं क्योंकि ये है reference है वह सारा का सारा जो reference है वो cost price से ही बनता है और cost price से ही आप अगली selling price पर जा सकते हो अगला question आपकी screen पर फिर इसी concept पर है एक बर आप ट्राई करिए, प्लीज, ट्राई प्लीज, सिमीलर कॉंसेट्ट, सिमीलर चीजें, कि 4% का अगर loss है तो 4% का अगर loss होगा तो यह किसके बराबर होगा 96% के बराबर होगा और 96 जो बराबर है वो 3600 के बराबर होगा ठीक है ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अब ठीक है भाईया अब यहां से अगर हम कारते हैं 4 से या हम कह सकते हैं इसको 6 से काट दीजिए तो 6 से काटा हमने 16 बार और 6 से काटा हमने इसको 600 बार ठीक है अब हम बात करते हैं 100% की तो 100% बराबर कितना निकल कर आ जाएगा 600 बटे 16 एंटु 100 चलिए तो क्या हम यह कह सकते हैं कि आप लोगों को कि 4, 4, 16 और 15, 4, 60 और 4 से गाटा किती बार? 25 बार तो 15, 5, 75 15, 2, 30, 37 तो 37, 50 रुपिया 37, 50 रुपिया आपका क्या निकल कर आ जाएगा? क्रेम मुल्य निकल कर आ जाएगा अब 37, 50 रुपिया अगर आपका क्रेम मुल्य है फिर आप कितने में बेच रहे हो? 42 में तो 500 रुपिय का प्रॉफिट यहाँ पर 200 का यहाँ पर तो कुल मलाकर 400 का प्रॉफिट हो गया 37, 50 के रेस्पेक्ट में हो गया गुणा 100 हो गया आगे सॉल्व करता हूँ 0 से मैंने 0 काट दी अब मैं यह देखता हूँ सर्फ 15 से काटा मैंने 3 बार 15, 29, 30, 15, 5, 75 और 4, 12 तो 12% का जो आपको दिख रहा है वो आपको गेन दिख रहा है 12% का आपको गेन नजर आ रहा है प्रॉफिट नजर आ रहा है 12% का ठीक है? चलिए आशीश मेरे फाउंडेशन बैच की प्राइज कमी है बहुत कमी है वो आप जब जोइन करोगे तो आपको अपने आप उसका वैल्यू पता लग जाएगा कि हमने साहिल सर को लूट लिया है मैं सच बोल रहा हूँ बुरा मत मानना अच्छी मैं आप जब जोइन करोगे तब आपको पता चलेगा जब पढ़ लोगे एक दोड महीना उसके बाद आपको ऐसास होगा यार मास्टर तो लूट लिया गया है तो आप जो प्राइज है वो अल्रेड़ी कम है इशू अगर होगा तो फिर महनत करने का कोई मतलब नहीं है अभी यह टाइप एक जहां पर आप सीधा परसेंटेज के थुरू पहले क्रेम उल्या निकालते है और क्रेम उल्या से फिर आप आपका प्रॉफिट निकालते है दूसरे सेलिंग प्राइस को दिया हुआ होता है एक चीज में आप लोगों को यह कहना चाहता हूं कि आप है न यहां पर क्यल्कुलेशन आप यह को कोशन तो आसान होता है बट क्यल्कुलेशन में टाइम लगेगा तो वही कोशन की वैल्यों को बना देगा ठीक है नेक्स्ट अगला प्रशन फिर से आपके सामने है तो थोड़ा आप ट्राइ करिए फिर इसके साथ में मैं आपको इसमें रेशो मेथड भी समझाऊंगा कि सर इसको रेशो से भी कैसे आसानी से किया जा सकता है क्या वो भी बताऊंगा और नॉर्मल मैथड भी बताऊंगा एक बर आप कोशिश कर लें देखो मैं आपको पूरा समझाता हूँ डियरे ना पहले हम उसी मेथड से करते हैं जो पिछला सीखते हुए आ रहे है क्योंकि धीरे धीरे सीखा जाएगा कि सर 25 परसंट की हानी होती है तो सौ मैं से 25 परसंट की हानी होगी तो 75 परसंट पर आप बेच रहे हो और बेच रहे हो याने कि 1350 की यह बराबर है तो आपने देखा सर्फ 15 5 75 और 15 9 135 और यहां 1% बराबर हो गया 18 और यहां पर 100% बराबर हो गया कितना 1800 इस यह आपका क्रेम मुल्य हो चुका है अथारे सो अगर आपका क्रेम मुल्य है तो आप से यह क्या बोला जा रहा है कि 25% का लाब कमाने के लिए क्या करना पड़ेगा तो 25 परशन का लाब कमाने के लिए 125 बटे 100 करना पड़ेगा दिस इस देसी मेथड ओके तो 18 इंटू 125 अब कैलकुलेशन सिखाता हूँ थोड़ी बहुत जो बच्चा सीखना चाहता है वो हाथ खड़ा कर ले आप मुझे बताओ मेरे प्यारे दोस्तों क्या मैं इस में से 2 इसको उधार दे सकता हूँ । अगर मैं 2 इसको उधार दे दूंगा तो 9 रह जाएगा और ये 1500 बन जाएगा और 25 नमा कितना होता है I think आप सुब को पता है कि 25 नमा 225 होता है तो यह एक method है जो आप इसको choose कर सकते हो मैं आपको compulsion नहीं कर रहा हूँ कि आप इसी तरीके से करे बट कोई बुराई नहीं है सीखने में सीखने में तो कैसी बुराई होती है कभी होती ही नहीं है अब इसका दूसरा method क्या है अब मैं ratio method आपको समझाना चाहता हूँ जड़ा सभी लोग सामने देखना ratio अनुपात वाला method अनुपात वाला method यह कहता है कि 25% की हानी हो रही है गुरू जी तो 25% का जो value है वह एक बटे 4 के बराबर होता है अगर चार आपका क्रेम मुल्य है तो एक आपकी हानी है तो तीन आपका विक्रेम मुल्य होगा कर नहीं होगा बताओ भाया चार अगर आपका क्रेम मुल्य है और तीन आपकी हानी है तो यह आपका विक्रेम मुल्य होगा कर नहीं होगा बिलकुल होगा और इसी 25% का अगर लाव हो रहा हो तो आप 4 आपका क्रेम मुल्य है तो आप ये 5 आपका विक्रेम मुल्य होगा कर नहीं होगा बताओ बोले सब बिल्कुल आप उचित कह रहे हो बात सारी की सारी सही कह रहे हो आप लोग तो आप मुझे ये बताइए कि आपका यहाँ CP सेम है हाँ या ना बोलिए दोनों कंडिशन में कंडिशन नमबर 1 में और कंडिशन नमबर 2 में क्या CP सेम है आप बोलेंगे येस सर CP will be सेम अगर CP सेम है तो बस 3 बराबर आप क्या कर दो 3 बराबर 1350 और यहाँ से आजाएगा 3 4 12 और 3 5 15 तो 5 बराबर कितना हो जाएगा 455 तो यह हो जाएगा 2250 कैसा लगा आप किरपया करके बता सकते हो तो बता दू कोई बात ने ठीक है भाईया हाँ अभी बच्चा कह रहा है सर बुक लेनी है कौन सी लूँ शिवम सक्सेना बुक मेरे पास भी है भाई लेकिन मैं अपनी बुक को कभी बताता नहीं आप लोगों को क्यों नहीं बताता हूँ क्योंकि मैने शायद हो सकता है कि आप नहीं समज्ते होगे ये मेरी बुक है जिसमें Railway Mathematics की बुक है आपको यह flip card पर मिल जाएगी इसमें सारे previous year question है chapter wise है best किताब है मोटी भी अच्छी खासी है इसमें पूरी practice आपकी हो जाएगी लेकिन मैं अभी book के लिए recommend आपको इसलिए नहीं कर रहा हूँ बाकी कहें से तो आप मानोगे नहीं मेरी बात मैं यह कहता हूँ कि भाया पहले basic cover करो previous year questions में यह cover करवाऊंगा इस book को भी मैं यह solve करवाऊंगा तो हर काम है समय के हिसाफ से होगा लेकिन आप में से क्याई बच्चे आज ही सब खाना चाहते हैं तो वह एक साथ अपना पैसा ऐसी जगे खर्च कर देते हैं जिसका वह यूज ही नहीं कर सकते क्योंकि आपको पता है कि तरीके step by step preparation होती हमेशा अब कई बच्चा सबसे पहले book खरीता है फिर उसके बाद उसके mock test लगाता है फिर वो mock test लगाने पर उसके आते 40 नंबर फिर वो class में आके cut off पूसता है फिर cut off के बाद वो सोचता है अरे यार cut off तो निकल ही नहीं रिये फिर वो तैयारी शुरू करने के बारे में सोचता है फिर वह तयरी शुरू करता है, तो वो दुनिया बर की classes में आता है तो फिर वो बोलता है, renew batch काप आएगा, new batch काप आएगा वो new batch, new batch की फिराक में ही सोचता है, तो पेपर से 15 दिन पहले ही लोंगा ना क्यों? क्योंकि नया बैच लेना है उसको तो ये उस बच्चे की सोच है जो अभी book के बारे में पूछ रहे है जो genuine बच्चा है जो actual बच्चा है वो क्या करता है वो सबसे पहले अपने syllabus को देखता है उस syllabus की subjects को देखता है कि उसको क्या अच्छी लगती है और क्या आती है उसको फिर वो 4 subject का time करता है कि इस subject को इस time पढ़ूंगा और regular basis पर पढ़ता रहूंगा math, reasoning, gk, gs पहले पढ़ूंगा मैं उसी की जो class की practice होती है वो करूंगा उसी की revision करूंगा फिर revision, revision, revision सब हो जाएगा तब मैं अगला step खुद self practice पे उपर आऊँगा जहां मैं previous year questions करूंगा अगर sir करवा दे मैं expected questions करूंगा अभी तक मैं खुद को जज नहीं करूंगा फिर last के 1 मेने में mock test लगाऊंगा तो यह वाली उसकी चीज़े चलती है तो आप इस तरह के बच्चे हैं तो आप इस तरह के बच्चे बनने की कोशिश करें तो आगे चलते हैं अगला प्रशन आपकी screen पर है यह अलग type है यह आपका बिलकुल different type है और आप इस type को एक बार पढ़िए और करते हैं देखें कौन answer देता है अब यहाँ इस concept में क्या होता है कि एक व्यक्ति क्या कर रहा है वही एक व्यक्ति अपना 10% की loss पर बेचता है 10% का loss क्याने कि यहाँ अगर उसको 10% का loss हो रहा है तो मैंने minus का 10 लिखा और उसने उस वस्तू को अगर 75 रुपे अधिक पर बेचा तो 10% का profit हो गया 10% का profit हो गया तो 10% का loss और 10% का profit तो यहाँ पर मैंने देखा कि कितना increment है देखो हमेशा क्या करोगे आप पहले आप 0 पर आओगे तो यहाँ प्लस 10 अब आओगे और फिर प्लस 10 से प्लस 10 पर जाओगे तो जो deviation आ रहा है वो आ रहा है 20% का अब 20% जो बराबर हो जाएगा आपके 75 रुपे के ठेक है पांस से अगर मैं आपको गुणा कर रहा हूं तो पांस से मैंने आपका गुणा कर दिया साड़े 325 रुपया यह क्या होता है जो 100 परसेंट निकला है यह आपका क्या है क्रे मुल्य है कोस्ट प्राइज है 375 आपका कॉस्ट प्राइज है 375 आपका कॉस्ट प्राइज है ठीक है 375 आपका कॉस्ट प्राइज होगा यह डैविएशन समझ में आया आपको कि माइनस के 10 से प्लस के 10 का मतलब है 20 परसेंट अगला करो कि सर एक सो बान में पैन का क्रे मुल्य दस रुपे है तो पांच पैन कितने रुपे में खरीदे जा सकते हैं क्रॉस मेथड भी लगाओ चीजे बताओ के से कर पाओगे आप कि अ कि एक सो बान में पैन का जो क्रे मुल्य है वो दस रुपे है तो पांच रुपे में कितने पैन खरीदे जा सकते हैं कि आप इसमें प्रॉफिट लॉस ढूंड रहे होंगे बट ये प्रॉफिट लॉस में लगने वाला कौन सा मेथड है ये किल्म लाकर एक आपका यूनिट यूनिटरी मैथड एक अख नियम यूनिटरी मैथड एक अख नियम एक सो बान में पैन का क्रे मुल्य है दस रुपे तो दस रुपे में एक सो वन नाइन्टी टू पैन पांच रुपे में कितने 96 पैन कितने पैन 96 पैन खरीदे जा सकते हैं अगला करो 240 रुपे का क्रे मुल्य इतना ही क्रे मुल्य पर ही बात चल रही है अभी कंफ्यूज मत हो ना क्योंकि अगला जो टाइप आएगा वो थोड़ा डिफरेंट आएगा कि यूनिट्री मेथड है क्योंकि यहां भी बच्चा कंफ्यूज जाता है कि दो सो चालिस पैन का जो क्रे मुल्य है वो चौबिस है एक पैन का जो क्रे मुल्य है वो एक बटे दस है तो आठ पैन का कितना है आठ बटे दस ठीक है वह दो सो चालिस पैन का चौबिस है और एक पैन का इतना है तो आठ पैन का कितना है आठ बटे दस आठ पैन का आठ रुपे में कितने पैन खर दी जा सकते है ओ ग्रेट बहुत बढ़िया तो एक रुपे में कितने पहन ख़र दिया अवर रुपे की बात करना है अपना आपनों है आइसे अपन बसकृ है तो जिसको रेफरेंs ले लेते हो जैसे 8 रुपे का पूछा गया है तो आप 1 रूपे को निकालोगे पिचले वाले में क्या फर्क था पिछले वाले में हमें 5 उर्पे में कितने पेन ऐसे निकालना था ठीक है ऐसा अगला कुशन देखिए कि क्रे मुले और विक्रे मुले का अनुपाद दिया हुआ है तो आपका प्रॉफिट क्या होगा क्रे मुले और विक्रे मुले का अनुपाद दिया हुआ है तो प्रॉफि 30% का जो है वो आपका लाब रो चुका है ठीक है भी या अगला कोशन आपके सामने ये लीजिए करके बताओ एक बर कि लाब का प्रतीशत क्या है और भी ये अच्य है अब देखिए एक मशीन का विकरे मूले इसके करेम मूले का एक मशीन का विकरे मूले इसके करेम मूले का यानि कि यह कितना है चार बटे तीन किसका क्रेम मुल्य का तो यह नीचे वाला आपका CP है और उपर वाला आपका SP है तो आपका जो profit आजाएगा वो कितना आजाएगा एक का profit है तीन के respect में है गुणा 100 यानि कि जो आपका प्रतिशत होगा वो 33.33 हो जाएगा यह कल तक का आ आज के concepts पर जो हम आज सीखने वाले हैं सो आएए स्टार्ट करते हैं आज का topic जो हम आज बताएंगे आपको ठीक है देखो जनरली जो होता है profit और loss किस पर calculate होते हैं जनरली जो profit और loss हमेशा वैसे तो CP पर calculate होते हैं हमेशा cost price या क्रेम मुल्य या CP पर cost price या क्रेम मुल्य पर calculate होते हैं calculate होते हैं मतलब जनरली यह आपके cost price पर ही calculate होते हैं देखा जाये तो बट कभी कभी प्रश्न जो हो है वो उल्टा काम कर देता है प्रश्न क्या करता है कि भाईया अच्छा calculate कर रहे हो आप CP पर नहीं होने दोंगा वो ऐसा सोचता है तो वो क्या करता है question आप selling price पर ऐसे बोल देता है किसी वस्तूपर 20% profit हुआ selling price पर तो पूछ ले दाता है तो actual profit क्या है उसको भी पता है कि वो गलत है तो वो पूछा है कि गलती से किसी ने selling price पर profit calculate कर दिया तो actual profit percentage कितना है actual profit percentage कितना है चली यह बताईगे तो normally देखते हो तो 20% का profit is SP पर हुआ है बट question उल्टा पूछ लिया कि actual profit बता दो क्योंकि selling price पर तो कभी profit होता ही नहीं है न यह सारी दुनिया जानती है इस बात को तो यहां हम यह कह सकते हैं कि आप यह एक बटे 5 लिखो लिख दिया और यह 5 आपका selling price है बहुत अच्छी बात है एक आपका क्या है profit है यह भी बहुत अच्छी बात है अब आप मुझे बत गलती यहां कर जाते हैं excitement में गलती हो जाती है ठीके बहुत में गलती हो जाती है और हो नहीं चाहिए अभी तो सीखने को मिलेगा clear है एक बार अप थमस अप कर दें भाई लाइक वाइक नहीं करते हो तुम्हार है इतनी मेहनत कर रहे हैं इतनी चीजे पढ़ा रहे हैं चलि जो आपको 20 परसेंट दिख रहा था profit वह actual में 25 परसेंट है क्योंकि आप क्रेम उल्या के सापेक्ष में निकालने की बात की गई है आपसे अगर मैं इसी question को आगे और देता हूं कि 37.5 परसेंट का सुन रहे हो बात 37.5 परसेंट का profit हो रहा है profit selling price पर हो रहा है profit selling price पर हो रह अब ट्राई करो भाई देखते हैं कि सब अपने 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 इसाब से बहुत अच्छा पढ़ा रहे हैं बेटाया ना कि हुआ हुआ है तो आपने यह notice किया कि सर सबसे पहले 37.5 परसेंट को मैंने लिग दिया 3.8 यह selling price आपका होगा और यह आपका क्या होगा profit होगा तो selling price आपका अगर 8 है तो तीन अगर आपका profit है तो cost price कितना है cost price आपका हो जाएगा 5 ठीक है तो actual profit कितना होगे आपका 3 CP के respect में गुणा 100 60% 60% ऐसे होगा answer अब गलती मत करना भाई क्यों करते हो गलती अगला question और देता हूँ 14 सही दो बटे 7% का अगर मान लीजिए loss हो रहा है selling price पर तो actual loss कितना है percentage loss actual loss कितना है बहुत खुबसूरत मेरे प्यारे बच्चों चलिए यहां एक बटे साथ है यह selling price पर हो रहा है और यह आपका loss हो रहा है यहां selling price है साथ cost price क्या हो जाएगा भाई cost price आपका 8 होगा अब पूछते रो और सोचते रो और एक बटे 8 गुना 100 करूंगा तो साड़े 12% का loss हो रहा है कितने का loss हो रहा है साड़े 12% का लॉस हो रहा है आपको बेरी बाते समझ में आ गई होंगी अमीद यही है और यही अमीद से आपको आगे चीज़े सीखने को मिल रही होंगी 12.5 अच्छा ये किसी को doubt तो नहीं है कि हाँ 8 क्यों आया क्योंकि जब भी loss होता है मेरे प्यारे भाईयों तो loss होने का मतलब है आपका cost price ज्यादा होगा selling price से आपका cost price ज्यादा होगा selling price से इसलिए ऐसा होता है ओके समझ में आरिये बात ओके next अगला type अगला concept आपके सामने दे रहा हूँ और आप मबद बताएंगे कि इसमें क्या लग सकता है ऐसे question को कैसे approach आप लोग करोगे ओके चलिए अगला question ये आपके सामने है कि 12 apples question आपके सामने है और type समझ के करना ठीक है 12 apples 12 apples 60 रुपे में बेचने पर 12 apples साथ रुपे में बेचने पर 12 apples को साथ रुपे में सेल करने पर 25% की loss होता है 25% loss होता है 12 apples हैं आप 60 रुपे में सेल आउट कर रहे हो तो आपको loss हो गया अब आप बताएंगे कि 25% का लाब कमाने के लिए 25% का प्रॉफिट अर्न करने के लिए 25% का प्रॉफिट अर्न करने के लिए 100 रुपे में कितने एपल कितने एपल्स बेचने हैं 100 रुपे में कितने एपल बेचने हैं चलिए चलिए भया अरे प्रीतम तुम आ गए क्या देखो तुम्हारे टेंशन में कितना मोटा हो गया भाई कहां थे तुम इत्य दिन तक भाई मेरे प्यारे प्रीतम है अब यह लोजिक है यह टाइप है एक पूरा का पूरा टाइप चलता है इसका टाइप चलता है टाइप ठीक है अब वो टाइप कैसे होगा देखिए बारा एपल्स 60 रुपे में बेचने पर 25 परसेंट लॉस होता है 25 परसेंट प्रोफिट अर्च करने के लिए तो रुपे में कितने एपल्स बेचने हैं आपको बताना है कितने एपल्स बेचने हैं तो हमेशा ऐसे कुश्चन में एक मैथड काम करता है जो आपको सारी चिंताओं से मुक्त कर देगा ऐसे मैथड को क्रॉस मैथड बोलते हैं सर यह मैथड कब लगता है क्रॉस मैथड कब लगता है क्रॉस मैथड क्वांटिटी सुनना मेरी बात क्रॉस मैथड क्वांटिटी और प्राइज कंपेरिजन में लगता है हमेशा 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 आप जबी भी quantity और price comparison करोगे तब यह लगेगा आई देखिए कैसे लगता है देखते हैं हमेशे जब question करने जाओ तो दो तरह की profile में बाढ़ दो एक हिस्सा अलग एक हिस्सा अलग हमेशे यह एक हिस्सा अलग है यह किस्सा अलग है 12 apple 60 में बेचने पर 25 परशन का loss होता है एक apple इतने में क्या हो रहा है 25 परशन का loss याने की 75 परशन आपका selling प्राइज आ गया यह एक हमेशा पर पर apple cost निकालनी है पर apple cost क्या निकालनी है दोस्तों आपको प्रती सेव की कीमत पर apple cost और selling price और सौ रुपे में कितने तो सौ रुपे में कितने तो सौ और कितने और वही तो कुशन है 25 परशन का profit हो जाए तो 125 पहली बात तो यह किलियर हो गई क्या यहां selling price की से comparison कर रहे हो तो selling price से compare कर लो क्योंकि वहां loss हो रहा है तो 75 यहां profit चाहिए तो 125 एक एपल कितने का तो 12 एपल साथ का तो एक एपल साथ बटे बारा का तो सौ रुपे में कितने एक्स निकालना है क्या करोगे cross multiplication तो 12 पंजे साथ और 125 परसेंटेज गुणा 5 बराबर 100 इंटू 75 परसेंटेज ओफ अपॉन एक्स 25 पंजे 125 25 तिया 75 25 चोके 100 एक्स बराबर आगया 12 मजे आ गए क्या यानि कि आप सौ रुपे में 12 एपल बेच पाओगे बस तो यह quality है बाई साथ तीन और 5 कर दीजे वो कर लेंगे वो छोड़ो आप जो मैं सिखा रहा हूं उस पर दिमाग लगाओ पहले अभी अगर आप छेड़ खानी करोगे तो फिर concept कमजोर हो जाएगा बिचारा वो कहेंगा यार यह मानी निरे मेरी बात हैं तो आप उसको इस कोई बात नहीं कोई टेंशन नहीं है तो बारा बताएंगे अगला एक्जामपल भी लेते हैं ठीक है हाँ कि अगर अगर कि अगर आराम से देखो समझो जबाब दो कुशन करोगी अगला करो अगला कुशन आप लोगों को अपने दिमाग से करना है और क्रॉस मेथड की ताकत का अंदाज लेना है क्रॉस मेथड बहुत अगरा मेथड है यार आप से बोला जा रहा है साथ 10 रुपे प्रति कि दस रुपे कि अग्याओ कि साथ पैन कि दस रुपे में यह बोल सकते हैं दस रुपे प्रति साथ पैन साथ पैन दस रुपे में खरीद कर लाया कि साथ पैन दस रुपे में खरीद कर लेकर आया यह ऐना बहुत बढ़िया 40% का लाब हुआ साथ पहन 10 रुपे में खरीद कर लेकर आया और 40% लाब पर बेचा ऐसे लिखो 40% के लाब पर बेचा 40% के लाब पर बेचा अब साथ पहन 10 रुपे में खरीद कर लेकर आया है 40% के लाब पर बेचा है तो तो बताओ 20 रुपे में कितने पहन खरीद सकता है किसी खरीद रुपे को मिलने चाहिए न 20 रुपे में कितने पहन मिले तो बताओ 20 रुपे में कितने पहन खरी सकता है या बोज सकते हैं कि 20 रुपे में खरीद दार को कितने पहन मिले खरीददार को कितने पैन खरीददार को मिले ऐसे लिखता है थोड़ा कुशन की लेंगवेज को समझना होता है बस रैंडम जो कुशन बनता है तो ऐसी बनता है बहुत अच्छे यार हीच दिया मेटर आपने बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया कैच जाओ आराम से करो आराम से कोई टेंशन नहीं है कि देखते हैं क्या अंसर आप लोगों का आता है और जितना भी मैं देख पा रहा हूं मुझे काफी ठीक लग रहा है तो यहां पर भी क्रॉस मेटर काम्याब रहेगा क्रॉस मेटर कहता ही इसलिए थोड़ा समझ लो पढ़ लो आज बचता है तो 10 रुपे में खरीदार को कितना मिला यह पूछा जा रहा है 20 रुपे में तो 7 एक पहन कितने का 10 वटे 7 यह खरीद हो रही है खरीद कर लाया 40 परशन का लाव है तो 40 परशन को आप लिख सकते हो 5 से 7 लिख सकते हो निख सकते हो देखो यहां पर आप CP जब पिच रहे हो वो निकालना नै भजमी में कोषन में दम है आप भी था नहीं करते हो बस मेरी बात का मुझे तो लगता है यह selling price है और cross method सबसे प्यारा मेफ़ड इस दुनिया का सबसे प्यारा method है सो बटे X तो X ने जिनका भी आंसर आ रहा है तो 10 पन तो मतलब आप उसको बेचोगे न तो दस पेन बेचोगे आप उसको सर जीडी एक्जाम दे कर आया हूँ अब बताईए क्या हुआ उसमें देखो प्रतक्ष को प्रमान के आफशक्ता नहीं होती है आर्यन क्या कह रहा है सर जीडी एक्जाम दे आया आपका ही करवाया हुआ कोशन आया था सर चलो यहां भी सफल हुए और यही जीत होती है एक टीचर की हो अल्ला करने से काम नहीं चलता काम ऐसा कर रहा हूँ कि बच्चे अब ऐसे बोले आंकर चलिए अरे बेसिक बेसिक नहीं चलता यह मैथड़ है भाई मैं बहुत अगड़ा मैथड़ सिखा रहा हूं तुम बात ही नहीं समझते हो मेरी अब काम बोलेगा अब देखना कैसे कैसे बच्चे आते हैं और बोलते हैं फिर आपको पता लगेगा चलिए अब आगे चलें और करोगे क्या और करोगे इस पर कॉश्चन अगर करो तो ठीक है नहीं तो फर अगला कॉंसेप्ट बहुत प्यारा है कि अ कि सर आर अर बी में भी ऐसे ही करवा देना बेटा मैं ऐसी करवाता हूं आप मेरे को जानते नहीं हो शायद स्टार्टिंग से जो मेरे इस टूडेंट पुराने है उनको पता होगा एस इस कुश्चन का क्लास का कुश्चन उठता है पेपर में एस इस क्लास का अभी तो को शुरुवात इसलिए तो आरम आरम से करवा रहा हूं तो बताओ इतनी प्यारी तैयारी सेम फाउंडेशन में भी चल रही है यहां भी कॉंसेट ले लेते हैं अगला कॉंसेट कुछ यह है भाई कि आप आप यह बताओ जब कभी आप कोई प्रॉफिट लॉस की बात करते हो तो आप प्रॉफिट लॉस की बात करते हो तो आप किसी रुपीज में कोई रुपे में आप कोई चीज खरीद कर लेकर आ रहे हो कॉंटिटी यह रही अब मैं कहता हूं कि मैंने बेचा है य रुपे में बेच दिया तो क्या मैं profit और loss calculate कर पाऊंगा हाँ या ना मैं जवाब दे रहे पहले मेरे को हाँ चलिए बताओ क्या मैं profit और loss calculate कर पाऊंगा डियर सच्छी सच्छी बताओ हाँ या ना तो आप लोगों के मन से अवाज आएगी सर जी आप है ना आप profit and loss calculate कर तो सकते हो बट आप एक कमी छोड़ दोगे क्या छोड़ दोगे quantity को same करना तो कभी भी आप याद रखना कि जब कभी भी profit and loss calculate आप करते हो तो आपकी जो quantity होगी ना है quantity अगर same है तब तो आप तुरंत cost price और selling price को compare करके अगर माल लीजिए आपकी selling price ज़्यादा है cost price से तो आप percentage profit निकाल सकते हो CP के respect में गुणा 100 CP के respect में गुणा 100 percentage profit CP के respect में गुणा 100 quantity same होनी चाहिए अब जाके आपका काम चलेगा परना नहीं हो पाएगा जैसे कि सब कुछ एक्जामपल दे दो जैसे कि मैं एक्जामपल ले रहा हूँ कि 10 रुपे में मैंने 11 एपल खरीदे और मैंने 11 रुपे में 10 एपल को बेचा मैं लिख रहा हूँ अभी रुको मैंने 11 रुपे में एपल को बेचा यह मैंने खरीदे हैं और यह मैंने बेचे हैं तो what about my percentage and my percentage profit and loss करके बताओ एक बार अब इस तरह के question में क्या होता है कि आपको यह देखना है सर 10 रुपे में आप कोई चीज खरीद रहे हो तो quantity आप देख सकते हो कि 110 कर लो तो यहां आपने 10 का गुणा कर दिया तो 10 का गुणा करने पर 100 रुपे आपका क्रेम उल्ले हो गया यहां पर आपने 11 का गुणा कर दिया तो यहां भी 110 हो गया 11 का गुणा करूंगा तो 121 हो गया तो ultimately आप यह देख सकते हो कि 100 रुपे तो आपकी खरीद है और 121 में आप बेच रहे हो तो क्या हो गया 21 का profit 100 के respect में गुणा 100 तो answer जो आ रहा है वो 21% आ रहा है तो 21% आपका profit calculate हो जाएगा quantity same करना जरूरी है बिना quantity same करें कर ही नहीं सकते हो आप कर ही नहीं पाओगे बेटा ठीक है अब सर इसी logic के उपर और भी आते हैं क्या हाँ एक different logic भी आता है उस पर भी हम आज बात करेंगे आपसे और वो अगला type बनता है इसका इसका advanced होता है थोड़ा सा वो बताता हूं मैं आपको एक मिंटो को की चलिए कि अभ एक कुशन क्या बनता है एक फल विक्रपै दस रुपे में 4 कि c 10 रुपे में 4 फल, एक फल विक रहता, 10 रुपे में 4 फल ठीक है, और 10 रुपे में 5 फल यह ऐसा चीज है कि भाई, खरीद रहे हो आप आप यह आपकी खरीद है, कभी-कभी दो खरीद भी तो हो सकती है, अलग-अलग टाइप के फल है, तो आपसे बोला गया है कि यह आपकी खरीद है, खरीद मतलब पर्चेज, पर्चेज मतलब आपकी यह CP है, cost price से relatable है, और जो खरीदे हैं आपने, जैसे type 1 के फल आपने खरीदे, एक तरह के हैं जो इस भाव में मिल गए, दूसरे तरह के जो फल हैं, वो इस भाव में मिल गए, भाव अलग अलग हो सकता है किसी भी type के, मैं लिख देता हूँ, type 1 वे, type 2, type 1 और type 2 के जो फलों की संख्या है, जो type 1 और type 2 के फलों की संख्या है, वह equal होगी, यह बात निश्चित है, type 1 और type 2 के जो फलों की संख्या है, वो equal होगी, type 1 वे, type 2 के फलों की संख्या जो होगी, वो equal होगी, ठीक है, अब हम क्या कह हैं कि दोनों को मिला कर अ अब बेचने की बारी आई है बेचते समय कि बेचते समय 20 रुपे में 9 फल ऐसे बेचा आपने बेचते समय आपने क्या किया 20 रुपे में 9 फल के भाव से बेचा तो आप यह मुझे बता दो 20 रुपे में 9 फल बेचे ठीक है तो आप बताओ कि पर्सेंटेज प्रॉफिट होगा कि लॉस होगा कि क्या होगा है अच्छा टाइप यह हाइस टाइप आता है आपके पेपर में है अभी डट तो जाओ वैर तो और आंसर निकाल दिए तुमने सब्सक्राइब आए से कुद्ध में बहुत धीरे धीरे चल रहा है तो क्या चाहते यह टिंक कर तब है अदमी के कहते हैं कि इन्さん बहगरने इन्सान बनाया तो इतना है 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 था बहगरने इंसान बनाया वह ऐसा बना दिया कि वह सैटिस्वाइड कि आधिन हो सकता है प्थे तुम कुछ रवाए तो आप अब इसलिए वो संतुष्टी बच्चे बटकते रहते हैं है जो एने संतुष्टी कहां से लाए इसके बताइए अब उसको आराम से समझा रहे हैं तभी भी इसका को आरा से यह दो समझा रहे है को चींग सो हो जाएगी ऐसी चलती रहेगी प्रोब्लम्स तो इनका कोई इलाज नहीं है सॉलुशन क्या है अच्छा पड़ा लो अच्छा पड़ा तो सीख लोगे तो गालिया थोड़ी कम पड़ती नहीं समझ में आया तो ज्यादा पड़ेंगी तो बात आती है समझ में कि सबसे पहले टाइप 1 टाइप 2 के फ़लो की संख्या को बराबर करना पड़ेगा खरीद में भी तो पहले बताओ यहां 4 है और यहां 5 है इन को बराबर करना पड़ेगा तो मैं यह कहना चाहताँ हूं सर खरीद की निकाल रहो हूं पहले 10 रुपे में आप 4 फल ला रह। ठीक है और 10 ठीक है यानि कि 50 रुपे और 40 रुपे तो 90 रुपे यहां लग गए और टोटल कितने फल आ गए 40 फल यह बात आपको क्लियर है क्या यह खेवल खरीद खरीद आई है आपकी इस चीज़ से कौन एगरी करता है कि 90 रुपे में 40 फल मैं खरीद चुका हूं यह क्या किया पहले मैंने टाइप वन और टाइप टू के फलों की संख्या को इक्कोल किया मैंने जो कि करना मेरा पहला काम है बहुत अच्छी बात है सर यहां से कॉस्ट प्राइज है क्या कहता है कि आप बेच कैसे रहो 20 रुपे में 9 फल तो क्या आप डयरेक्टली बेच पा हां ठीक है यह सेम होनी चाहिए तो यहां पर आ गया 9 से गुणा करना यहां से आ गया 40 से गुणा करना जिससे कि आपकी सैटिंग बैठे तो आपने यहां देखा कि सर 810 आपका क्रेमूले है और 800 आपका विक्रेमूले है तो यहां लॉस हो रहा है 10 बटे 810 गुणा 100 का तो यह बात बन गई कितनी सौ बटे एक्क्यासी तो परसेंटेज लॉस हो गया सौ बटे एक्क्यासी का क्लियर है क्या बैया चलिए संजु बाबा कह रहे है सर इतने कम टाइम में एलपी कवर हो जाएगा क्या वह तो तुमारे उपर डिपेंड करता है कि आप इस टाइम को कम मान के चल रहे हो अभी भी भटक रहे हो तो फिर यह समय भी परियाप्त नहीं है फिर आप लाश्ट के 20 दिन में भी यही गड़ाउट पूछोगे सर 20 दिन में से एलपी निकल जाएगा क्या आपको भी पता है कि आपकी छटनी तो संभव है और आप अपना जो गड़ा है वह अगले साल के लिए भी खोद के रखोगे क्योंकि आप यही प्रश्ण जब अ वह आप बिल्कुल उसी टाइम पर आके पूछोगे लेकिन यह नहीं है कि आप तैयारी शुरू कर दो ऐसे कैसे हो जाएगा तैयारी शुरू करो भाई पढ़ते रहो बस पढ़ाते तो ठीक हैं पर थोड़ा स्पीड में आप बता रहे हो में वह पढ़ाते तो ठीक है क्या एक और आता है उस आपके सामने डिसकस करता हूए न कॉंसेट एक और आता है वह आप डिसकस करते एफिर इस के ब्याभब पर कल मैं आपको को दोच्छन कराऊंगा जैसे की कल को आपसे कोई बोल ते अच्छा कोश्चन आ ध्यान डखना एक शौप कीपर या इसी के बिहाब पर कॉंसेप्ट है एक शौप कीपर एक शौप कीपर 33 मीटर कपड़े बेचकर एक शौप कीपर 33 मीटर कपड़ा बेचकर 11 मीटर कपड़े के बराबर प्रॉफिट कमाता है तो पर्सेंटेज प्रॉफिट और लॉस ये पूछ लिया आपसे अभी थब सांती रखना आता है तो बता देना अदरवाइस चुप रहना फिर मैं सिखा दूँगा हाँ विक्रम ये बैच फ्री है भाई एक्सप्रेस बैच इसका नाम है जहां पर हम तीनों सब्जेट कवर कर रहे है और शाम को फिर मॉक टेस्ट भी करवाता हूं मैं और मेरा फाउंडेशन बैच बहुत अच्छी क्वालिटी का है वह आपको जॉइन सभी को करना है सर हम नहीं करें तो तो आपका यहां से अलपी निकल जाएगा लेकिन आने वाले एक्जाम के लिए फिर आपको पढ़ना पड़ेगा तो मैं आपको यही सला दूगा कि वह आप जॉइन जरूर करें और आपका वह पैसा वसूल बैच है वह हो जाएगा वसूल यह मेरी गार एक शॉप कीपर 33 मीटर कपड़ा बेचकर 11 मीटर कपड़े के बराबर प्रॉफिट कमाता है सर तो प्रॉफिट कमा रहा है न वचारा प्रॉफिट बराबर आपका क्या होता है सेलिंग प्राइज माइनस का कॉस्ट प्राइज मैं आपको अभी भी बता चुका हूँ कि आपकी जो डीलिंग हो रही है कि वह कितने मीटर कपड़े पर हो रही है पहले मुझे बताओ आपकी जो डीलिंग हो रही है वह कितने मीटर कपड़े पर हो रही है सब्सноches, थीन बजे मेरा हएं केहचेदा मैच चलता है और कियाचेदा मेच रीजनिंग भजे और कियाचेदा साइंस रात को दस वचे ठीक है आधिए आपकी जो डीलिंग और भी है, वो कब हो री है बेचकर 11 मिटर कपड़े के लागत कीमत के बराबर बोला नहीं है कुछ भी तो लागत कीमत के बराबर कुछ नहीं बोला 11 मिटर कपड़े के बराबर तो 11 मिटर लागत कीमत सेलिंग कीमत नहीं लागत कीमत के बराबर तो यहां से अगर हम देखते हैं चम्वाले CP बराबर 33 SP, so what about CP upon SP, 3 upon 4, so यहां profit हो रहा है, अपने आपी profit देखा, यह 1 का profit है, तीन के respect में गुणाशो, तो जिनका भी answer 33.1 by 3 आ रहा है, वो ओके है, वो ठीक है, so logic क्लियर हुआ, कि जितने मीटर कपडे पर, सर आपके बच्च, हाँ, क्या बोल रहे हैं, सच्ची बताओ रहे हैं, सर आपके बैच ने धूम मचाया, SSC GD में shift 1, yes, चलिए, next, एक कुशन और इस पर करते हैं, फिर आप लोग उसे विदा लेते हैं, एक कुशन और इसके ब्याब पर करेंगे, फिर इसके टाइप हम बाकी कल भी करने वाले हैं, चिंता मत करो, सौ पैंसिल बेचने पर, बीस पैंसिल के विक्रे मुल्य के बराबर लाब होता है, कोई व्यक्ति, सौ पैंसिल बेच रहा है, सौ पैंसिल बेचने पर, बीस पैंसिल के, कि विक्रे मुल्य के एक्वल प्रॉफिट होता है तो परसेंटेज प्रॉफिट क्या होगा तो आप 100 पैंसिल को सेल आउट कर रहे हो और आपका जो प्रॉफिटी हो रहा है तो वह 20 पैंसिल के सेलिंग प्राइस के एकवल हो रहा है तो आप 100 पैंसिल को बेचोगे और 100 पैंसिल को आप खरीदोगे तो आपका यहां से 100 का CP is equal to 80 का SP हो जाएगा और CP और SP का जो रेशो निकल कर आएगा वह 20,84 और 25,00 मैं आपको फिर बोलता हूं कि जितने पर डीलिंग हो रही है उतना ही आपको सेलिंग और उतना ही कॉस्ट लेना है और फिर जो प्रॉफिट हो रहा है वह आपको देखो कुशन में दिया हुआ है 20 के सेलिंग प्राइस के इक्वल इक्वेशन बनाईए आंसर पाईए आज का सेशन कैसा लगा आप लोगों से सुनना चाहता हूं आप लोगों के कमेंट के बिहाफ़न में जज़ करना चाहता हूं मेरे इस प्यारे से से सेशन को like share में मैं कमी नहीं चाहता प्यार में मैं कमी नहीं चाहता और आप मेरी महनत में भी कभी कमी देखेंगे ही नहीं आप 10 दिन बाद भी अगर पड़ने आ रहे हैं तो भी मैं यहीं मिलूँगा क्योंकि मेरा काम consistent है मेरा काम selection देने वाला है आप लोग अगर लेने वाले हैं तो आप भी continue रहेंगे अगर आप लेने वाले selection लेने वाले नहीं है तो आप भी भटकते रहेंगे यह reality है आप खुद को judge कर सकते हो अगर आप खुद के लिए इमानदार हो तो आपको कोई रोक सकता है selection लेने से कोई माई का लाल नहीं है जो रोक जाए भाई यह guarantee है आप अगर इमानदार हो तो आप अगर खुद इमानदार नहीं हो तो फिर कोई बात ही नहीं है और इसलिए मैं confidently बोल पाता हूँ कि बच्चा पढ़ो बस selection अपने आप होगा बस पढ़ो पढ़ो बस ठीक है तो आज के लिए इतना ही कल हम इनके questions करेंगे अगली फाइल में आप test series हमारी test series वाली application से ले सकते हैं जो कि quick tricks test series application है साथ के साथ में हमारी जो रणनीती है जहां हम topic wise आपको पढ़ा रहे हैं जो कि free पढ़ा रहे हैं YouTube पर पढ़ा रहे हैं नौ बजे आपके हरीश भहिया क्लास लेते हैं दस बजे आपके आकासर क्लास लेते हैं सुभा और ग्यारा बजे मेरी तीसरी क्लास साहिल एक्सप्रेस चलती है आप चैनल से जुड़ें आप चैनल को subscribe करें यहां नहीं अभी और सुनिये आपकी mixed question की practice ALP और railway के exam से related practice feeling exam वाली देने के लिए full तैयारी, full marks की तैयारी के लिए आपके लिए practice batches भी चल रहे है जो कि free है YouTube पर जो कि 3 बजे चलता है दुपैर में math का 6 बजे reasoning का और 10 बजे आपको science का आप भटकना चाहें तो आप भटकिये but quality तो यहीं है और कहीं नहीं है ठीक है आप लोग जुड़ी है हमारे साथ में साथ के साथ यह telegram channel है जहां पर मैं PDF डालूँगा math by sahil sir हाँ अगर आप अच्छे से cover करना चाहते है basic तो मैं आज भी आपको बोलूँगा कि आप ALP भी निकालोगे आप technician भी निकालोगे आप NTPC, Group D, JE सब निकालोगे आप आपको कोई shortcut नहीं अपनाना महनत करनी है तब जाके सफलता मिलेगी join my railway foundation batch VOD और live दौनों में है अभी चल रहा है live और आपको जो हो चुकी हैं classes वो recorded में मिलेंगी काफी दिन से चल रहा है क्योंकि quality maintain करके चल रहा हूँ मातर 600 99 में यह आज रात को available है आप लेजिएगा ALP, technician, NTPC, Group D आज रात तक यह चलेगा आपका offer मैं continue रख रहा हूँ मुझे कोई दिक्कत नहीं है रखने में बस आप लोगों को time नहीं लगाना जुड़ने में क्योंकि फिर आपके पस content तो होगा लेकिन आपके पस समय नहीं होगा वो भी फिर बेकार काम है आपको पढ़ना है आपको पढ़ाई शुरू से start करनी है जो live चल रहा है वो सुबह 9 बजे आ सकता है अभी advance में पूरी बाकी है तो उसमें भी बहुत मज़ा आएगा अगर आप पूरा RRB लेना चाहते हैं जा सारी subject की tension खतम करना चाहते है तो आप railway record breaking batch ले सकते हैं जो कि हमारी application पर एक batch है यह भी आपको offer में मिल रहा है offer coupon में मिलता है coupon वही लगा हुआ है आपके application पर ही अलग-अलग भी ले सकते हैं अपनी application पर जाएंगे paid course के अंदर आपको RRB लेना है तो RRB ले लो जिसमें सारे batch हैं और अलग-अलग के सारे batch जैसे की math, reasoning, science और GK चारों मिल जाते हैं तस्ता पड़ता है बच्चा जो तैयारी करता है उसको बाई नाओ पर जाना होता है तो off coupon लगा देना बस और अलग से लेना है तो अलग वाला coupon भी है तो हर किसी को offer चालो है पढ़ाई करो कोई अगर query है तो इस number पर आप call कर सकते हो वाट्सअप कर सकते हो इस number पर और दिन-दिन में किया करो भाई रात को 10 बजे फॉन करोगे 11 बजे फॉन करोगे 6 बजे 7 बजे फॉन करोगे तो कोई नहीं उठाएगा क्योंकि office टाइम में उठता है call तो 800-5663-101 ठीक है चलिए और यह अपनी application है इसको डाउनलोड कर लो जोड़ जाओ चैनल को सब्सक्राइब कर लो लगातर classes के लिए जिससे की हर update आप तक पहुंच सके हर class आपको मिल सके बेसिक साइस और इंजिनिरिंग भी आपकी शुरू हो जाएगी आप बिल्कुल टेंशन मत लो ठीक है जै हिन जै भारत वंदे मात्रम मिलते हैं आपसे अगले session में धेर सारा प्यार दीजिए धेर सारा support कीजिए बाई बाई